हलो फ्रेंड्स वेलकम टो इजी होम कुकिंग रेसिपीज मैं हूँ अरिशना और आज मैं बना रही हूँ रिस्टरेंट स्टाइल एक बहुत ही ज्यादा पसंद की जाने वाली दिश तो चलिए देखते हैं आज की हमारी रेसिपी क्या है आज हम बना रहे हैं चिली पनीर जी सबसे पहले स्कॉयर टुकड़ों में काट लिया है इसके बाद हम इसके लिए कोटिंग बनाएंगे इसके लिए हमें चाहिए टू टेबल स्पून कॉर्ण फ्लोर थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी रेड चिली पाउडर इसको अच्छे से मिक्स करके इसमें हम पनीर को एड करेंगे और अच्छे से इसकी कोटिंग कर लेंगे पनीर पे हमने अच्छे से कोटिंग कर ली है अब हम इसे डीफ्राइ करेंगे डीफ्राइ करने के लिए हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है इसके बाद इसे मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और हम पनीर को एक एक करकेस में एड करेंगे एक तरफ पनीर जब अच्छी से सिख जाए तो हमें इसे दूसरी तरफ पलट देना है जिसे दोनों तरफ खोटिंग हमारी अच्छे से पक जाए यह देखिए पनीर हमारे अच्छे से तल गये हैं इनकी कलर देखिए गोल्डन ब्राउन हो गये हैं अब हम इने निकाल लेंगे यह देखिए हमारे पनीर कितने बड़े हां एकदम गोल्डन ब्राउन हो गये हैं और काफी क्रंची भी हो गये हैं अब हम सॉस बनाने के त्यारी करेंगे सॉस बनाने के लिए हमने एक मीडियम साइज की प्याज को चौकोर टुकडो में काट लिया है एक शिमला मिर्च है इसको भी चौकोर टुकडो में काट लिया है एक हरी मिर्च है इसको छोड़ी टुकडो में काट लिया है एक टेबल स्पून अद्रक है इसको बारीक टुकडो में काट लिया है एक टेबल स्पून लेसुन है इसको भी बारिक टुकडों में काट लिया है साथ ही वन टेबल स्पून टोमेटो सॉस है वन टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस है और थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन है इसको बारिक टुकडों में काट लिया है 1.5 tablespoon soy sauce 1 tablespoon white vinegar 1 fourth teaspoon काली मिर्च का पाउडर है नमक तेस्ट के एक ओर्डिंग है साथ ही हमने 1 tablespoon corn floor को पानी में गोल कर ले लिया है और 1 fourth teaspoon लाल मिर्च पाउडर है इसको भी हमने पानी में गोल कर ले लिया है अब हम sauce बनाते हैं तेल हमारा अच्छी से गर्म हो गया है अब हम इसमें डालेंगे हमारा लैसन अद्रक हरी मिर्च बस इसे जरा साच चलाएंगे इसके बाद इसमें डालेंगे प्याज और शिमला मिर्च इसे हमें बस दो मिनट के लिए चलाएंगे ज्यादा देर इसे नहीं पकाना है जिससे मारा प्याज और शिमला मिर्च का क्रंची मिर्च बना रहे बस इसे दो मिनट के लिए चलाएंगे अब हम इसमें सॉस अड़ करेंगे सोया सॉस टोमैटो सॉस और ग्रीन चिली सॉस इन्हें में अच्छे से मिक्स कर देंगे अब डालेंगे थोड़ा से काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा इन्हें चलाएंगे जरा सा इसमें नमक अड़ करेंगे बहुत जरा सा नमक अड़ करना है क्योंकि हमने पनीर में भी नमक डाला है और सॉया सॉस में भी नमक होता है इसलिए नमक ध्यान से डालना है अब इसमें लगभग 3 टेबल स्पून हम थोड़ा पानी अड़ करेंगे हम ड्राई चिली पनीर बना रहे हैं अगर हमें ग्रेवी वाली चिली पनीर बनानी है तो हम पानी थोड़ा सा जदा अड़ कर सकते हैं अब हम इसमें डालेंगे रेड चिली पावडर का पेस्ट जो हमने बना के रखा था इसे मिक्स करेंगे इसके बाद इसमें करेंगे कॉर्ण फ्लोर जो हमने गोल के रखा था दो मिनट के लिए इसे पकाना है अब हम इसमें पनीर के पीसे को आड़ करेंगे जो हमने फ्राई करके रखे इनको मिक्स कर देंगे अब इसमें डालेंगे विनिगर बनकर तयार हो गया है अब हम इसमें प्रिस्पिंग ओनियन डाल देंगे बस हमारा चिली पनीर अब तयार है अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे बहुत ही टेस्टी चिली पनीर बनकर तयार हुई है आप एक बर इसे ट्राइ जरूर करिए और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक करिएगा अपने ग्रुप्स में शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए तो प्लीज प्लीज दो जरूर के लाइक लाइक करिए